नमस्कार, मेरा नाम है श्रुति झा और आप देख रहे हैं WeJan. आज बात उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश के कानपुर, आपने कई खबरें ऐसी सुनी होंगी जहां किसी लड़की के साथ रेप होता है, लेकिन कानपुर की एक दिल दहलाने वाली खबर आपको जरूर सुननी चाहिए। कानपुर में 10 साल के दलित बच्चे के साथ दरिंदगी की गई और हैवानियत इतनी बढ़ गई कि आरोपियों ने आंख में कील ठोंकी, उसके बाद बच्चे को सिगरेट से जलाया और फिर गला दबाकर जान से मार दिया। और ये ऐसी ही हैवानियत है जो हमें और आपको हमेशा निर्भया की याद दिलाती है। मासूम बच्चे को पहले अगवा किया गया, उसके बाद ऐसी हैवानियत को अंजाम दिया गया। इस घटना के बाद गांव में जाति को लेकर तनाव बढ़ गया क्योंकि वो दलित समुदाय से था। दरअसल राज मिस्त्री महेंद्र का 10 साल का बेटा 5वीं कक्षा में पढ़ रहा था। मासूम बच्चा सोमवार दोपहर को घर से बाहर टायर लेकर खेलने निकला था। इसके बाद अचानक लापता हो गया। मंगलवार दोपहर को घर से 400 मीटर दूर गांव के ही रामेंद्र मिश्रा के सरसों के खेत में उसका नग्न अवस्था में शव पड़ा मिला। सूचना मिलते ही नरवल police और फॉरेंसिक टीम मौके पर जांच करने पहुंची। एक्सपर्ट ने बताया कि बच्चे की आंख से करीब 5 इंच लंबी कील मिली है। पूरे चेहरे को सिगरेट से दागा गया। इतना ही नहीं, उसके गुदा द्वार में डंडा भी डाला गया। शव के पास पड़े मिले डंडे में मल और खून लगा हुआ था। इसके साथ ही पूरे शरीर पर चोट और खरोंच के खूब निशान थे। 24 घंटे बीतने के बाद भी police अभी तक इस मामले की खुलासे में जा नहीं पाई है। police अधिकारियों के मुताबिक इस घटना में 6 संदिग्धों को हिरासत में लेकर जांच पड़ताल की जा रही है। एसपी आउटर अजीत कुमार सिन्हा का दावा है कि जल्द ही हत्याकांड का खुलासा होगा। आज दोपहर बाद डॉक्टरों का पैनल बच्चों का पोस्टमार्टम करेगा, लेकिन police ने जो अब तक जांच पड़ताल की है उसमें सामने आया है कि बच्चे की हत्या तंत्र मंत्र या फिर कुकर्म करने के बाद की गई है। उसके शरीर पर मिले जख्म हैवानियत और तंत्र मंत्र की ओर इशारा कर रहे हैं, ऐसा police ने कहा है। एसपी अजित कुमार सिन्हा ने बताया है कि जांच में 4 टीमों को लगाया गया है। थाना प्रभारी के साथ ही क्राइम ब्रांच समेत 4 टीम अलग-अलग एंगल से जांच करके हत्याकांड का खुलासा करने का प्रयास कर रही है। इसके साथ ही सीओ सदर ऋषि केशव यादव की निगरानी में खुलासे का प्रयास किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द हत्याकांड का खुलासा हो सके। लेकिन इस हत्याकांड के बाद सवाल खड़ा नहीं होता क्या, जिस प्रकार से एक बच्चे के साथ एक बच्चा, एक लड़का 10 साल का, सवाल जरूर पूछना चाहिए कि लड़की के अपहरण पर आप सवाल उठाते हैं, फिर लड़की के साथ जो दरिंदगी हुई, जो हैवानियत हुई, उस पर सवाल क्यों नहीं उठते?
एक भी ट्वीट ना सरकार की तरफ से और ना ही किसी पार्टियों की तरफ से। आखिर क्यों? क्या सभी पार्टियां अपने घोषणा पत्र में इतनी व्यस्त हैं कि एक ट्वीट तक उनसे नहीं किया गया, ना परिवार से मुलाकात की? लेकिन हाँ, उसी घोषणा पत्र में सुरक्षा और जिम्मेदारी की बात की जाती है। हाँ, लेकिन सच्चाई कितनी प्रतिशत है ये आप भी भली भांति जानते हैं और समझते हैं। बहरहाल आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? क्योंकि ये मुद्दा लड़की के रेप से रिलेटेड नहीं है, बल्कि ये मुद्दा लड़के के रेप से रिलेटेड है और लड़के के साथ ऐसी हैवानियत, क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नमस्कार।
ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें WeJan को।